जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे चैत्र नवरात्रि का पर्व साल 2024 में कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा और कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि किस दिन कौन सा नवरात्र पड़ेगा और किस दिन कौन सी देवी की पूजा की जाएगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल jadui totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल चैत्र नवरात्रि से ही हिंदू नववर्ष की शुरुआत होती है। साल में चार नवरात्रि मनाई जाती हैं, दो गुप्त नवरात्रि और दो प्रत्यक्ष नवरात्रि। चैत्र और अश्विन माह में आने वाली नवरात्रि पर माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना की जाती है। वहीं आषाढ़ और माघ महीने की गुप्त नवरात्रि में माँ दुर्गा की दस महाविद्याओं की पूजा की जाती है। आपको बता दें कि हिंदू धर्म में चैत्र नवरात्रि का विशेष महत्व है। इस दिन गुड़ी पड़वा और चेती चांद का त्यौहार मनाया जाता है। नवरात्रि के प्रथम दिन भक्त घट स्थापना करते हैं और देवी का आसन लगाते हैं और नौ दिनों तक व्रत उपवास भी रखते हैं। दोस्तों, पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर नवमी तिथि तक चैत्र नवरात्रि मनाई जाती हैं और चैत्र नवरात्रि के पहले दिन घरों में शुभ मुहूर्त में कलश स्थापना की जाती है और नौ दिनों तक नौ देवी की विधि विधान से पूजा आराधना की जाती है। कई भक्त अखंड ज्योत भी जलाते हैं और जवारे भी बोते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिनों तक सुबह शाम माता की आरती और भोग लगाना चाहिए और अष्टमी और नवमी के दिन कन्या पूजन और हवन का आयोजन करना चाहिए। इसी के बाद ही नवरात्रि व्रत का पारण करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि साल 2024 में चैत्र नवरात्रि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी। तो आपको बता दें कि चैत्र नवरात्रि की शुरुआत 9 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार को हो रही है और चैत्र नवरात्रि की समाप्ति 17 अप्रैल 2024 दिन बुधवार को हो जाएगी और प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 8 अप्रैल 2024 की दोपहर को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर होगी और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति 9 अप्रैल 2024 की रात को आठ बजकर तीस मिनट पर होगी। और बात करें कलश स्थापना करने के शुभ मुहूर्त की, तो कलश स्थापना करने का शुभ मुहूर्त 9 अप्रैल 2024 की सुबह छह बजकर एक मिनट से लेकर सुबह दस बजकर चौदह मिनट तक रहेगा इस सुमुहूर्त की कुल अवधि चार घंटा ग्यारह मिनट की रहेगी और इस दिन अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। चलिए अब जानते हैं कि किस दिन कौन सा नवरात्र मनाया जाएगा और किस दिन कौन सी देवी का पूजन किया जाएगा। तो 9 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार को प्रतिपदा तिथि रहेगी और इस दिन घट स्थापना के साथ माँ शैलपुत्री का पूजन किया जाएगा। 10 अप्रैल 2024 दिन बुधवार को द्वितीया तिथि रहेगी। इस दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाएगी। 11 अप्रैल 2024 दिन गुरुवार को तृतीया तिथि रहेगी। इस दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना की जाएगी। 12 अप्रैल 2024 दिन शुक्रवार को चतुर्थी तिथि में माँ कुष्मांडा का पूजन करें। 13 अप्रैल 2024 दिन शनिवार को पंचमी तिथि रहेगी। इस दिन माँ स्कंद माता की पूजा करें। 14 अप्रैल 2024 दिन रविवार को षष्ठी तिथि रहेगी। इस दिन माँ कात्यायनी की पूजा अर्चना करें। 15 अप्रैल 2024 दिन सोमवार को सप्तमी तिथि रहेगी। इस दिन माँ कालरात्रि की पूजा करें। 16 अप्रैल 2024 दिन मंगलवार को अष्टमी तिथि रहेगी। इस दिन दुर्गा अष्टमी का पर्व मनाया जाएगा और माँ महागौरी का पूजन किया जाएगा। 17 अप्रैल 2024 दिन बुधवार को नवमी तिथि रहेगी। इस दिन हवन और कन्या पूजन किया जाएगा। साथ ही इस दिन नवरात्रि व्रत का पारण भी होगा और इसी दिन रामनवमी का पर्व भी मनाया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।